आज हम देखने वाले हैं एक JWT misconfiguration जो छोटी सी है, लेकिन मेन चीज़ उसमें यह है कि हमने किस तरीके से अटैक विंडो को बढ़ाया। तो आप ये रिपोर्ट का टाइटल पढ़ सकते हो, confirmation token used for unlimited password resets beyond expiration limit. इसका मतलब क्या है कि जो ईमेल कंफर्मेशन टोकन है, हम उसकी मदद से password को रीसेट कर पा रहे थे, और वो भी unlimited, यानी कि कितनी भी बार बियॉन्ड एक्सपायरेशन लिमिट। इसका मतलब ये है कि जैसे रीसेट टोकन एक घंटे में अगर एक्सपायर हो रहा है तो हम उससे ज़्यादा टाइम के बाद भी, एक घंटे के बाद भी हम password को रीसेट कर पा रहे थे। अब देखो, क्योंकि यहाँ पे मैंने दो बग रिपोर्ट करे थे तो यहाँ पे आप देख सकते हो फॉर ईच 25 यूरो। पहला था HTML injection, वो बताने की ज़रूरत है नहीं, तो दूसरा ये था। अब आप कहोगे कि बाउंटी बहुत कम है, और इसका कारण यह है कि इस कंपनी का कोई भी bug bounty प्रोग्राम था नहीं। यहाँ पे देख सकते हो, we don't currently run a public bug bounty program. वो तो मैंने इनको ऐसे ही ईमेल करके पूछ लिया था, तो उन्होंने कहा कि आप हाँ वल्नरेबिलिटी डिटेल भेज सकते हो। अब चलते हैं वल्नरेबिलिटी की तरफ। यहाँ पे हमारे पास एक अकाउंट क्रिएट करने का फॉर्म है। हमने यहाँ पे सिंपल सा अकाउंट क्रिएट करके रजिस्टर पर जैसे ही दबाया तो हमें एक ईमेल कंफर्मेशन लिंक मिल गया। ठीक है, अभी मैंने क्या किया, इसको कॉपी करके नोटपैड में कर लिया पेस्ट। अब आप यहाँ पे एक चीज़ देखो, ये रहा हमारा JWT token और ये हमारा ईमेल कंफर्मेशन का लिंक है यहाँ तक। ठीक है, इस टोकन को हमने क्या किया, टोकन डॉट डेव में जाके पेस्ट कर दिया। इसने यहाँ पे हमें डी कोड करके दिखा दिया हेडर, पेलोड और साइनिंग की। अब यहाँ पर देखो, पहली चीज़ आप क्या कर सकते हो कि नन एल्गोरिथम अटैक परफॉर्म कर सकते हो, या फिर अगर वीक साइनिंग की है तो वो ब्रूट फोर्स करके पता कर सकते हो, पर इसमें वो दोनों चीज़ें काम नहीं करें। तो मुझे यहाँ पे एक पेलोड में बहुत कम चीज़ें दिखें, जैसे कि एक्सपायरेशन टाइम और सब, यानी कि मतलब सब्जेक्ट, ये किस अकाउंट के लिए जनरेट किया गया टोकन, यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी होगी। ठीक है, अब आप देख रहे हो expiration time in a day, इसका मतलब ये है कि मैं ईमेल को 24 घंटे के अंदर कभी भी कभी भी कंफर्म कर सकता हूँ, मतलब मेरे पास 24 घंटे हैं, उसके बाद ये टोकन इनवैलिड हो जाएगा। अब इतना आप समझ गए, यहाँ पे एक बहुत बड़ी Misconfiguration है, अगर आप फाइंड आउट कर पाओ, अभी आगे मैं बताता हूँ क्या है।
ईमेल हमारी यहाँ पे कंफर्म हो गई। अब अगली चीज़ जो हमने करी वो हम गए फॉरगॉट पासवर्ड पे और यहाँ पे ईमेल डाल के सेंड रीसेट इंस्ट्रक्शन जब किया तो password रीसेट ईमेल हमारे पास आ गई। अब देखो ये आ गई हमारे पास password रीसेट की लिंक और ये रहा टोकन, इसको भी हमने कॉपी करके यहाँ पे कर लिया पेस्ट। ये रहा password रीसेट का और ये रहा ईमेल कंफर्मेशन का, दोनों के टोकन अलग हैं। अब देखो अब हमने इसको भी किया कॉपी, इस वाले टोकन को password रीसेट को, और इसको पेस्ट कर दिया। और जब हमने यहाँ पे देखा तो अब आप देख सकते हो पासवर्ड रीसेट जो लिंक है उसकी एक्सपायरेशन सिर्फ एक आवर है, मतलब हमारे पास एक घंटा ही है पासवर्ड को रीसेट करने का। लेकिन एक बहुत बड़ी कमी जो यहाँ पे है वो ये कि हम इस टोकन को कितनी भी बार यूज़ कर सकते हैं इस अकाउंट का पासवर्ड रीसेट करने के लिए। और वो क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो आपको यूनिक आइडेंटिफायर नहीं है। देखो क्या चीज़ मिसिंग है, इसको अभी भूल जाओ। नॉन्स और one time use properties missing, इसका मतलब ये है अभी सर्वर को पता ही नहीं चल पा रहा है कि ये जो टोकन है वो कितनी बार यूज़ हो, क्योंकि कोई आइडेंटिफायर नहीं है ना कि वो बैकएंड में चेक कर सके कि हाँ ये वाला टोकन यूज़ हो चुका है। तो पहला बग तो ये हो गया, ठीक है, कि कितनी भी बार हम इस टोकन को यूज़ कर सकते हैं पासवर्ड को रीसेट करने के लिए। तो अगर आप, अगर मैं इतना ही रिपोर्ट करता तो पी फोर जाता। अब देखो अटैक विंडो कैसे बढ़ाई। अब ये हो रहा है एक आवर में एक्सपायर, ठीक है। अब आप देखोगे कि ये वाला पासवर्ड रीसेट टोकन और पासवर्ड कंफर्मेशन टोकन दोनों सिमिलर हैं, बस क्या चीज़ चेंज है, एक्सपायरेशन टाइम। ये एक दिन में एक्सपायर हो रहा है और वो एक घंटे में। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि कंफर्मेशन टोकन को कॉपी करें और जो पासवर्ड रीसेट लिंक है उसके टोकन से एक्सचेंज कर दें। तो अब क्या होगा, अटैकर के पास पूरा एक दिन होगा किसी विक्टिम का टोकन चुराने के बाद कि कितनी भी बार वो उसका पासवर्ड चेंज कर सकता है। तो देखो अटैक विंडो यहाँ पे बढ़ गई। जहाँ पे पासवर्ड रीसेट में सिर्फ एक ही घंटा था, अगर हम ईमेल कंफर्मेशन वाले टोकन को यूज़ करें तो अब हमारे पास चौबीस घंटे हैं। यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ एक घंटा और वहाँ पे पूरा एक दिन। तो अब क्या किया, पासवर्ड रीसेट टोकन का लिंक लिया और ईमेल कंफर्मेशन टोकन यहाँ पे ऐड कर दिया। तो यही था बग कि किस तरीके से हम अटैक विंडो को बढ़ा सकते हैं एक घंटे की बजाय पूरा एक दिन।
और यहाँ पे देख सकते हो क्योंकि एक्शन फील्ड मिसिंग थी, इसका मतलब अभी सर्वर को पता नहीं चल पा रहा है कि ये वाला टोकन है, इसको हम ईमेल कंफर्मेशन में यूज़ करें या फिर password reset के लिए यूज़ करें। ठीक है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो payload to distinguish token purpose, मतलब अभी भी पर्पस पता ही नहीं चल पा रहा है कि, कि ये, कि ये कंफर्म ईमेल का है या फिर password reset का है। तो यही था एक छोटा सा बग, उम्मीद है आपको समझ में आया हो। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में।